बच्चों, short story का part हमारा continue हो चुका है और हम पड़ाओ पे पहुँच चुके हैं, हमारी 7th story को cover करने के लिए 7th story के हमारे author हैं, बपानी बटाचारे, और अगर हम बपानी बटाचारे की बात करते हैं, तो हम क्या देखते हैं? कि ये एक intellectual personality है, बहुत ही अच्छे हैं और अच्छे का मतलब है कि इन्होंने न सिर्फ study purpose, novels, stories को लिखा है, ये एक first officer भी रहे वे हैं, इन्होंने administrative job भी किया वा है, foreign job भी किया वा है, even ये colleges में पढ़ा के भी आए वे हैं, it means lot of works are there, और भपानी बटाचारे, today we are covering its first part of the story, glory art, twillight, twillight कि अगर हम बात करें तो हम क्या कहते हैं, जो संध्य वेला होती है, उसे twillight कहा जाता है, तो संध्य वेला इसका शिशक क्यों रखा, क्या reason है, क्या ये एक extract है, यही सब कुछ हम हमारे first part में आपको cover करते हैं, about the author and story में सबसे पहले हम बात करेंगे हमारे author बपानी बटाचारे के बारे में, बपानी बटाचारे was born on 10th November 1906 in भागलपूरा, a part of Bengal Presidency in British India, उस समय British India का राज था हमारे इंडिया में, और उसी time 1906, 10th November को भागलपूरा में बपानी बटाचारे का बर्त हुआ था, हम बात करें इनका कि ये बहुत अच्छी इंडियन राइटर है, तो देखिया, he was one of the foremost Indian writer of Bengali origin, who wrote social realist fiction, होता क्या है कि ये बेंगोली और इजिन है, social realist fiction के उपर ये लिखते हैं, लेकिन हम एक बात देखते हैं, कि इनकी जो बाते होती हैं, वो अच्छी अथर्स के साथ हो और अगर हम बात करें रविंद्र ना टेगोर की, तो रविंद्र ना टेगोर ने भी इनको सज़स्ट किया, कि it's okay, you have full command on Bengali, but आपको जो राइटिंग्स करना है, वो इंग्लिश में लिखना है, और इसी तरह से हम क्या देखते हैं, कि इनकी जो राइटिंग्स हैं, वो ज from the University of London, अगर हम इनके studies की बात करते हैं, तो हम देखते हैं, कि इनका graduation जो है, वो पटना University से हुआ है, और इनका जो डॉक्टरेट है, वो लंदन से हुआ है, लंदन से डॉक्टरेट करने के बाद में, ये civil services में आ गए, इन्होंने बहुत अच्छा काम किया, और फोरन जाक आगोर सर से प्लस दो और फोरन जो ऑथर से उन से, और उनहीं के inspiration से इन्होंने लिखना शुरू किया था, ये बिलॉंग टो पीरिड ऑफ 20th century, अगर हम बात करें इनके belonging की, तो 20th century से बिलॉंग करते हैं, और हम देखते हैं, कि इनका जो वर्क है, वो सुसाइटी के जो भी ताने बाने हैं, सुसाइटी में कहां कितना उतार चड़ा होता है, इंसान कितनी परिशानियों से घीरा है, उसको कहानी में ढालना इनका सबसे बड़ा हुनर है, और वही हमें एक सीख भी देखे जाता है, तो हम क्या देखते हैं, 20th century की जो बिलॉंगिंग नैस है, ये हम स Dependency की जो स्टेज है वहां पर था, उस वक्त जो चारो तरफ हालात थे, उन्ही हालातों के उपर इन्होंने सो मैने हंगर्स को लिखा, और बहुत जादा पॉपुलरिटी भी पाई थी, Music for Mohini 1952 में इनका नया नोवल, और इसमें इन्होंने कितना तरीके से, जी हां, कितने अच्छे तरीके से अपने बात को रखा है, यह आप और हम जब पढ़ते हैं तो इसको रियलाइज जरूर करते हैं बचो, He Who Rides a Tiger, टाइगर के राइडिंग, लेगन यहां पर इन्होंने यही नोवल लिखा है, यहां पर इन्होंने इसी नोवल की बात की है, 1952 के इनका जो नोवल है, यह भी हम लोगों के लिए बहुती पढ़ने के मेटर से इंपोर्टेंट है, एक और है Five Shadows from Ladakh, जब Ladakh में 1966 में इनका नोवल आया है, लदाक की जो सिच्वेशन्स हैं, उन सिच्वेशन्स की परच्छाई को देखते वे, उन सिच्वेशन्स की कंडिश यह हवाई में एज लेक्ष्टरार काम करते थे और वहाँ पर इन्होंने यह नोवल लिखा है, ड्रीम इन हवाई 1978 में, इसके अलवा इनके कई सारी जो शॉर्ट स्टोरीज हैं, वो भी कवर होती हैं, अगर हम इनके अवाड्स की बात करते हैं, बच्छों तो हम क्या दिख ले ही बताया है, लटा की सिच्विशन की कंडिशन, हमने आपको बताया कि वहाँ पर क्या पोजिशन हो रही थी, उनको इन्होंने परच्छाई की तरह पीछा करा, परच्छाई की तरह उनको देखा, अब्जर्वेशन किया और अपने शब्दों में ढालके हम सब के सामने प्रस्तुत किया था, हम अगर अपनी इस प्रेजेंट स्टोरी की बात करते हैं, तो हम क्या देखते हैं, इस स्टोरी ग्लोरिया ट्वलाइट, इस टेकन फूर्वेशन, स्ट्रीट हॉक और अधर स्टोरी से ही इसको लिया गया है, और यह जो है, यह हमारी जिन्दगी की त टेंट अक्टूबर 1988, तो 1906 से लेकिन 1988 तक कि इनके जो यात्रा है, उसमें इनोंने अपने वर्क से एक अमिट चाप छोड़ दी है, हम सब के सामने, एक अच्छा वर्क हम सब के सामने है, एक अच्छी हम कह सकते हैं कि इनकी जो परसनल लाइफ है, वह भी हम सब के लिए इ हम बात करें हमारे इस प्रिजेंट शॉर्ट स्टूरी की तो हम क्या देखते हैं, ग्लोरी अट्व लाइट वाई बपानी बट्टाचार्या इस दे स्टूरी डैट रिवोर्स राउंड सत्यजीत, हो आज़ए दे मोस्ट सक्सेस्फूल डेज इन ही लाइफ, यह जो स्टू घूम रही है, he worked in a bank, where he caught hold a man who was trying to uncash an unsigned check, और starting in के success की जो starting है, out of the way जाके इनको प्रमोशन मिला, लेकिन किस वज़े से मिला, इसका reason है, कि यह एक बैंक में काम करते थे, और वहाँ पे एक बार क्या हुआ, एक परसन वहाँ पे unsigned check लेके आते हैं, और उस unsigned check को uncash कराने की कोशिस करते हैं, after this incident, he was promoted, और वहे जो परसन आते हैं, उस वक्त उनके हाथ कांप रहे होते हैं, कहीं न कहीं सत्यजित को शक होता है, और सत्यजित क्या करते हैं, उन आदमी का check का पूरा जैसे ही देखते हैं, अपने manager को convince करते हैं, कि देखिए ये बात है, और unsigned check है, और इन ही सब बातों से impress होकर, इनके जो senior हैं, उन्होंने उनको out of the way जाके promote कर दिया, क्या promotion से ही था, क्या promotion से इनको कहीं कुछ benefit हो रहा था, क्या promotion से इनकी life smooth हो गई थी, या कहीं interruption वहाँ पे भी आ रहा था, let's see, then he was married, और इस incident के कुछ समय बाद में इनकी शादी कर दी गई He was on the pinnacle of a successful professor, और उस वक्त वहें अपनी सफलता के जो चरण है, अपने कार्य के प्रतीव बैंक में काम कर रहे थे और उसमें अपने सफलता के चरणों को एकदम उंची उचाईयों तक पहुंचा रहे थे, it means बहुत उंचा ये, पहुंच चुके थे, but, क्या होता है देख इस बैंक में काम करते थे, उस बैंक को दिवालिया घोशित कर दिया गया, और जब बैंक दिवालिया हो गई तो उनके जो करमचारी हैं वो एल्टीमेट वहां से हटा दिये गए और हटाने की वज़े से जो सत्यजीत है, वो भी अपने आप में दिवालिया हो गए, उनके पास जितना भी चीज था, वो सब इनको सेल आउट करना पड़ा, या मॉर्गिज पे रखना पड़ा, Now he had nothing with him, at present अगर हम इस स्टोरी के यहां इस पड़ाव तक देखते हैं, तो हम क्या देखते हैं सत्यजीत के पास में अब कुछ भी नहीं है, He sent his pregnant wife to her parents, where she gave birth to a son, और अपनी इस चीज को छुपाने के लिए, ताकि मिसिस को भी पता ना शले कि अभी उनका जो financial condition है सत्यजीत का वो कैसा है, सत्यजीत अपनी pregnant wife को अपने पीहर भेज देते हैं, और वहां नाना के घर में क्या होता है बच्चों, जी हां सत्यजीत को एक पुत्र रतन की प्राप्ती होती है, तो यहां पुत्र रतन उन्हें मिल गया है, बट हम क्या देखते हैं, एक और crisis मूँ फाड़े उनके आगे खड़ी भी है, he got an invitation of marriage from Shrinath for his daughter's marriage, but at the village, अंकल Shrinath expected what he had not thought, अंकल Shrinath जो उनके real अंकल तो नहीं थे, परन्तु हम क्या देखते हैं, इनकी पहले भी तीन बेटियां थी, उन तीन बेटियों के समय भी Shrinath की help की थी, सत्यजीत ने बहुत अच्छा खर्चा किया था, और इसी उम्मीद से, Shrinath ने अपनी चौती बेटी की शादी में भी सत्यजीत को invitation दिया, और invitation सिर्फी सिसाफ से था, कि आप गाम आएंगे, तो आप से बहुत बड़ी unexpected जो आशाएं हमेशा रखी हैं, और आपने फुल्फिल की हैं, तो उन्हीं आशाओं को लेकर इस बार भी वो invited थे, 4 rupees 2001, invitation का reason भी होता है, क्या, invitation में श्रीनाथ जो हैं सत्यजीत को कनवे करते हैं, कि आपको पता है कि मुझे डौवरी देना पड़ेगा, और डौवरी में मुझे आपकी help की जरुद होगी, और help भी कहीं कोई छोटी मोटी help नहीं बच्चा, 2001 rupees की help, होता क्या है कि कहीं कहीं आप पहले किसी की मदद गर देते हैं और इस समय आप के पास में conditions जो है वो words है, बट सामने वाले को realization नहीं होता है, और वह है उसी उम्मे से जैसा कि आप पहले को operate करना चाहते थे, या करते थे, वो next time भी ऐसी ही आशा करते हैं, और इसी आशा की वज़े से हम क्या द उसे गिर्वी रखना पड़ा, mortgage, mortgage means गिर्वी रखना, mortgage his house and fish pond to pay uncle Shrinath, Shrinath uncle को 2001 रुपीज पे करने के लिए देखे आपको, इनको कितना संघश हो गया, इनको अपना house plus अपना जो fish pond है दोनों को mortgage पे रखना पड़ा, और क्या हुआ, now he found him on the dilemma, और अब वो बहुत ज्यादा उधेड़ उन में थे, क्यों क्योंकि पैसा तो वैसे भी नहीं था, और अब और भी ज्यादा पैसे का loss हो रहा था उनके यहां पर, he was not able to buy even a parambulator for his newly born son, और अब condition यह हो गई थे, कि उनके नया नया जो पुत्र रत्म प्राप्ती थी, उसके लिए अपने बेटे के लिए य अब तो ऐसी कोई condition ही नहीं है कि वो अपने बच्चे के लिए गाड़ी तक खरिद सके, और होता क्या है, and in the end he put a question, what now, the story ends here, और होता क्या है, last movie question रखते हैं, what's now, अब क्या होगा, it means वो खुद ही बहुत ज़्यादा उधेड़बुन में आ गए है, उनके पास में कहीं अपनी बात कहने का तो क्या पता, आज उनके संगलत नहीं होता और उनके संगलत नहीं होता, तो क्या पता हमारे साथ गलत नहीं होता, तो वचो क्या गलत हो गया, इतना बड़ा नुकसान है, लेकिन जो सत्यजीत हैं वो आगे क्या कर पाएंगे, क्या नहीं कर पाएंगे, क्या वो इसे उदेड़बुन में ही अपनी जिन्दगी बिता देंगे, या उनके संग और ऐसा क क्या सरकमिस्ट्रांसिस हो गया था, यहीं सब रिडाउट करेंगे, हम हमारे सकेंड पार्ट में बने रही है बिंदू के साथ, नमस्कार